ओम नमः शिवाय, जय माता रानी। दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल vrat tyohar totke। मैं हूं आपके साथ रिमझिम शर्मा। दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको पशुपति व्रत के बारे में संपूर्णता से जानकारी देने जा रही हूं। मैं आपको ये जो जानकारियां दे रही हूं दोस्तों, यूट्यूब पे पहली बार आपको ये सटीक संपूर्ण विस्तृत जानकारी पशुपति व्रत के बारे में मिलेगी। देखिए, बहुत सारे वीडियो आपको मिलेंगे पशुपति व्रत के बारे में, लेकिन जो जानकारियां मैं दे रही हूं वो आपको शास्त्र प्रमाण के साथ दे रही हूं। shiv puran में जिस पाशुपत व्रत का महात्म्य विधि बताई गई है, मैं वहीं से सीधे प्रमाण के साथ ही वो जानकारियां आप तक पहुंचाने की कोशिश इस वीडियो के माध्यम से कर रही हूं। पशुपति व्रत आप कब करें, कैसे करें, क्या महत्व है, विधि आपको क्या रखनी है, पूजा में क्या जरूरी है, क्या जरूरी नहीं है, क्या वो नियम है जो जरूर मानने चाहिए, पशुपति व्रत को अगर हम कर रहे हैं तो खाने के क्या नियम होंगे, हमें क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, जैसी समस्त जानकारियां दोस्तों आपको इस वीडियो में मिलेंगी। तो पूरे प्रमाण के साथ, क्योंकि पहली बार मैं आपको बताने जा रही हूं, आप इस वीडियो को जरूर अंत तक देखें। दोस्तों, पशुपति व्रत को कब शुरू करें, कितनी संख्या में करें, इन बातों को ही लेके जो जो पहला सवाल होता है जहन में किसी भी व्रत को शुरू करने से पहले, उसको लेकर ही बहुत भ्रम है, बहुत संशय है। तो मैं आपको इस वीडियो में उसके बारे में संपूर्णता से जानकारी देने जा रही हूं। वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा, आपको बिल्कुल सटीक जानकारी मिलेगी और आप खुद समझ सकते हैं कि ये जो जानकारियां shiv puran में वर्णित है वो बिल्कुल सही और व्रत की जो विधि आपको बताई जा रही है वो बिल्कुल सही है और वैसे ही हमें इस व्रत को धारण करना चाहिए। तो दोस्तों, ये देखिए, ये है shiv puran. इसमें जिस पाशुपत पशुपति व्रत के बारे में जानकारी दी गई है, जिसके चमत्कारीय महत्व को वर्णित किया गया है, उस पशुपति व्रत में जो विधि बताई गई है इस shiv puran में, वो मैं आपको अब बताती हूं। सबसे पहले ये व्रत हमें कब धारण करना चाहिए और क्यों धारण करना चाहिए। दोस्तों, पशुपति व्रत भगवान पशुपति का व्रत है, भगवान शिव का व्रत है। तो भगवान शिव के इस व्रत में हम उनके एक स्वरूप, उनके कई नाम हैं, शिव, महेश्वर, महेश, महादेव, कई नामों से हम भगवान शिव को जानते हैं। उनमें ही उनका एक जो बहुत प्रमुख नाम है पशुपतिनाथ, उनका व्रत है ये। तो भगवान शिव के उन्हीं पाशुपत स्वरूप की इस व्रत में हम ध्यान करते हैं, आराधना करते हैं और उन्हीं के निमित्त इस व्रत को हम धारण करते हैं। दोस्तों, अब पशुपति हम क्यों कहते हैं भोलेनाथ को, इसके महत्व में बताया गया है। देखिए, उनके कई नाम हैं, सब नामों का वर्णन है, जिसमें कि पशुपति नाम के वर्णन में ये बताया गया है shiv puran में कि सभी पशुओं के वो नाथ हैं।
पशु यहाँ पर प्राणी, जीव, जंतु जो भी इस पृथ्वी पर है उनके नाथ यानी कि मालिक हैं पशुपतिनाथ महादेव। तो उनका ही ध्यान, उनका ही सुमिरन, उनकी ही आराधना इस व्रत में हम करते हैं। भगवान शिव में जो भी व्रती समाहित होना चाहता है, उनके बताए रास्तों पर चलना चाहता है, पाप से मुक्ति चाहता है, मोक्ष की ओर अग्रसर होना चाहता है, जीवन में जो भी समस्त बाधाएं हैं वो शिव के सामने समर्पित होकर उनसे मुक्ति चाहता है, उनको ये व्रत धारण करना चाहिए। देखिए, ये भगवान शिव में आपके समर्पण का व्रत है। पूरे भस्म धारण की विधि बताई गई है और शिव पूजन में जो भी चीजें करनी होती है इस व्रत के नियमों में बहुत महत्वपूर्णता से उनका उल्लेख किया गया है और वो हमें जरूर करना चाहिए। दोस्तों, जब ऋषियों के पूछने पर व्रत को वायुदेव ने एक चमत्कारी गुप्त व्रत बताया और बताया कि ये एक ऐसा व्रत है जिसको करने मात्र से समस्त पापों का नाश हो जाता है, मोक्ष की प्राप्ति होती है, आपकी जो भी कामना, जो भी इच्छा है वो पूर्ण हो जाती है। तो इतना चमत्कारी व्रत है ये जिसकी महिमा स्वयं भगवान शिव पुराण में कर रहे हैं। दोस्तों, अब ये जानकारी भी हमें बहुत जरूरी है कि हमें ये व्रत क्यों करना चाहिए। देखिए, एक आम गृहस्थ को, एक आम जीवन शैली लिए हुए हम आपको ये व्रत इसीलिए करना चाहिए क्योंकि जैसा मैंने बताया कि भगवान भोलेनाथ औघड़ दानी है, जिस पर प्रभु की कृपा हो जाती है, जिस पर महादेव की कृपा हो जाती है, उसे हर वो सुख मिल जाता है जो उसके मन में होती है। तो अगर आपको भी किसी नौकरी में अगर कोई परेशानी हो रही है, व्यापार में परेशानी हो रही है, पढ़ाई लिखाई आप करते हैं उसमें परेशानी हो रही है, दाम्पत्य जीवन में किसी तरह की परेशानी है, विवाह होने में देरी हो रही है, संतान की आपकी इच्छा है, जो भी भोग चाहते हैं आप इस जीवन में, उन सभी भोगों की प्राप्ति महादेव की कृपा से इस व्रत को धारण करने से होती है। दोस्तों, तो इन सभी इच्छाओं के लिए आप इस व्रत को धारण कर सकते हैं। दोस्तों, अब ये एक महत्वपूर्ण जानकारी ये कि इस व्रत को, पशुपति व्रत को हमें कब से शुरू करना चाहिए, कब से धारण करना चाहिए। तो जो शिव पुराण में उल्लेख है इस व्रत को धारण करने का, शुरू करने का, वो बताया गया है पूर्णिमा तिथि में हमें जब चित्रा नक्षत्र जिस पूर्णिमा को मिल रही हो, जरूरी नहीं है कि हर पूर्णिमा को आपको चित्रा नक्षत्र मिल जाए, तो जब चित्रा नक्षत्र जिस पूर्णिमा को मिलेगी वो सबसे उत्तम समय बताया गया है। हालांकि आप अन्य पूर्णिमा में भी इस व्रत को शुरू कर सकते हैं। अब आपका जो सवाल आएगा कि व्रत को हमें सोमवार को अगर करना चाहिए, भगवान शिव का व्रत है, तो क्या पूर्णिमा तिथि सोमवार को तो आती नहीं है? देखिए, इसका जो जिक्र किया गया है वो यही किया। ये जो जानकारी मैं आपको बता रही हूं वो शिव पुराण में पशुपति व्रत की विधि और महत्व में बताई गई है। अब जो संख्या है उसको लेकर भी जानकारी है, संख्या हमें कितनी करनी चाहिए। तो देखिए, क्योंकि यहां पर इसे साप्ताहिक व्रत ही नहीं बताया गया है, ये व्रत आपको एक अनुष्ठान के तौर पर करना चाहिए। बताया गया है कि इस व्रत को आप 12 साल के लिए धारण कर सकते हैं, 6 साल के लिए धारण कर सकते हैं, 3 साल के लिए कर सकते हैं, 1 साल के लिए कर सकते हैं। अगर आप इतना करने में असमर्थ हैं तो आप 12 महीने के लिए कर सकते हैं, 6 महीने के लिए कर सकते हैं, 3 महीने के लिए कर सकते हैं और 1 महीने के लिए भी आप कर सकते हैं। अब एक और बात है, आप लगातार इस व्रत को कर सकते हैं 12 दिनों तक, आप कर सकते हैं लगातार 6 दिनों तक, 3 दिनों तक और 1 दिनों तक। ये जो मैं जानकारी दे रही हूं बहुत सटीक जानकारी है दिवसों के बारे में और कितने दिन हमें ये व्रत धारण करने चाहिए इसके बारे में दोस्तों। तो इस तरीके से, और ये जो shiv puran में जहां पर जिक्र किया गया है वो मैं आपके साथ स्क्रीनशॉट के बतौर शेयर करूंगी, आप उसे भी जरूर देखिए। तो दोस्तों, अब ये जानकारी भी बहुत महत्वपूर्ण है कि हमें व्रत कितने करने चाहिए। तो जैसा कि मैंने अभी बताया आपको, मैं बता रही हूं कि जो जिक्र है shiv puran में अनुष्ठान का जिक्र है। पाशुपत व्रत हम धारण करते हैं एक अनुष्ठान की तरह, तो हमें ये व्रत हम एक दिन के लिए धारण कर सकते हैं, हम 3 दिन के लिए धारण कर सकते हैं, हम 6 दिन के लिए धारण कर सकते हैं और हम 12 दिवसों के लिए इस व्रत को धारण कर सकते हैं। अब अगर आप ज्यादा करना चाहते हैं तो आप एक मास के लिए धारण करेंगे, आप 3 महीनों के लिए धारण करेंगे, आप 6 महीनों के लिए व्रत को लगातार कर सकते हैं और आप 1 साल के लिए भी कर सकते हैं। और अगर सालों की बात करें उसमें भी यही जिक्र है कि 3 साल, 1 साल, 6 साल और 12 साल के लिए आप इस व्रत को धारण कर सकते हैं। लेकिन जो व्रत की विधि है वो बहुत ही कठिन है, तो आप 12 साल के लिए एक आम जीवन के व्यक्ति को, एक गृहस्थ जीवन के व्यक्ति को पाशुपत व्रत धारण ही नहीं कर सकते, क्योंकि उसमें जो पूरी विधि बताई गई है वो एक ऐसी विधि है जो गृहस्थ के लिए संभव ही नहीं है। दोस्तों, जो shiv puran में पाशुपत व्रत का जिक्र है उसमें कहीं भी सोमवार व्रत का जिक्र नहीं है कि इस व्रत को सोमवार के सोमवार ही हमें साप्ताहिक व्रत के तौर पर करना चाहिए। देखिए, अब मैंने आपको बता दिया कि कितने व्रत आपको करने चाहिए और कैसे ये लगातार भी आप कर सकते हैं, ये भी मैंने आपको बता दिया है। अब इसमें ये जानकारी बहुत जरूरी कि हमें किस दिन से शुरू करना चाहिए। तो जैसा मैंने आपको पहले बताया कि चित्रायुक्त पूर्णिमा की तिथि उत्तम मानी गई। अगर चित्रायुक्त नहीं भी है तो पूर्णिमा से आप इस व्रत को शुरू करें। अगर आप एक दिन के लिए कर रहे हैं, अगर आप 3 दिन के लिए कर रहे हैं तो आप त्रयोदशी से इस व्रत को धारण कर लें और पूर्णिमा के दिन आप पूजन करने के बाद इस व्रत को समाप्त करेंगे।
इसी तरीके से अगर छह दिन के लिए कर रहे हैं तो आप पूर्णिमा से छह दिन पहले इस व्रत को धारण कर लें। तो दोस्तों ये विधि है इस व्रत को धारण करने की। अगर एक साल के लिए आप कर रहे हैं तो पूर्णिमा तिथि से करें, क्योंकि आपको अगले साल तक करना है और बीच में कई पूर्णिमा तिथि, तिरोदशी, चतुर्दशी तिथियां आएंगी। अब आपको ये तिथियां कहां मिलेंगी मैं आपको वो भी दिखा देती हूं। देखिए, इस तरह से एक पंचांग का आपने अगर कैलेंडर रखा है तो ठीक है, और नहीं तो एक कैलेंडर आप रख लीजिए। अगर आप पूजा पाठ करते हैं तो रखना चाहिए। इसमें सभी तिथियों का जिक्र आता है। जैसे देखिए ये महाशिवरात्रि, उसके ऊपर प्रदोष आपको दिख नहीं रहा होगा, लेकिन इसी तरीके से जिक्र रहता है सभी तिथियों का। पूर्णिमा तिथि, जो भी अमावस्या तिथि जो भी पड़ रही है इसमें आपको मिलेगा। आप यहां से देख सकते हैं। और जो नक्षत्र की बात की है, चित्रा नक्षत्र, वो नक्षत्र की जानकारी भी आपको पंचांग में मिलती है। तो आप पंचांग से देख लेंगे जब भी आपको पशुपति व्रत को शुरू करना होगा। अब दोस्तों पशुपति व्रत कौन कर सकते हैं? पशुपति व्रत हम सभी कर सकते हैं। महिलाएं भी अगर कर रही हैं तो व्रत धारण कर सकती हैं, लेकिन उन्हीं नियमों के पालन के साथ में। दोस्तों कठिन व्रत है ये, इसे हम आसान व्रत ना कहें तो अच्छा होगा, क्योंकि कुछ ऐसे नियम हैं जिन्हें हमें जरूर मानना चाहिए, क्योंकि ये एक ऐसा व्रत है जिसको हम एक दिन के लिए ही कर रहे हैं। तो समझिए आप, एक पूरा अनुष्ठान होगा, उस अनुष्ठान को हमें एक दिवस में संपन्न करना है। अगर तीन दिनों के लिए कर रहे हैं और बारह दिनों के लिए, तो ये लगातार करने वाला व्रत है। तो आप समझिए किस तरीके की हमें तैयारी रखनी होगी और व्रत को अच्छे से संपन्न कराना होगा। दोस्तों अब मैं आपको बताती हूँ कि पूजा विधि आपको पशुपति व्रत में क्या रखनी है। देखिए, भगवान शिव की पूजा में हम सबसे महत्वपूर्ण जिस चीज़ को मानते हैं वो मानते हैं अभिषेक। तो आपको संकल्प लेने के बाद, व्रत धारण करने के बाद भगवान का अभिषेक करना है। भगवान पशुपतिनाथ का ध्यान करते हुए आप उनका अभिषेक करेंगे। भगवान पशुपतिनाथ का जैसे मैंने बताया पांच मुखों वाले शिवलिंग हैं, तो आपको हर विधि को पांच बार करनी चाहिए। आप जब आचमन करेंगे पांच बार करेंगे, अभिषेक जब भी आप जिस भी द्रव्य से करें आपको पांच बार करनी चाहिए। धूप बत्ती जो भी चीजें आप अर्पित करें वो उनके पांचों मुखों के नाम से मन में सुमिरन कर उन्हें अर्पित करेंगे आप। दोस्तों भगवान की पूजा में बेलपत्र हम सभी जानते हैं बहुत पसंद है उन्हें, तो पशुपति व्रत भी अगर आप धारण कर रहे हैं तो बेलपत्रों का आपको इंतजाम रखना है। ये नहीं है कि आपने सिर्फ तीन बेल, यहां पर देखिए जिक्र किया गया है इस व्रत में कि आप एक हजार बेलपत्रों का इंतजाम रखें। एक बड़ा अनुष्ठान होता है पशुपति व्रत, लेकिन अगर आप उतने नहीं कर सक पा रहे हैं तो आप कम से कम एक सौ आठ बेलपत्र जरूर रखें। देखिए, भगवान के अन्य प्रिय पुष्प हैं, जैसे कि आंकड़े के फूल हैं, सफेद फूल भगवान को बहुत प्रिय है, तो कम से कम आप मदार के फूल ये रखें। और इस व्रत में ये माना गया है कि कमल के फूल अगर मिल जाएं तो बहुत ही उत्तम है। देखिए, आमतौर पर हमें जो गुलाबी कमल है वही मिलता है, लेकिन इस व्रत में जिक्र किया गया है सफेद कमल का, नील कमल का, जो कि दुर्लभ है, हमें नहीं मिलेगा आमतौर पर। लेकिन अगर ये नहीं मिल पा रहा है तो ऐसे में आपको ये जानकारी होनी चाहिए, अगर आप सामर्थ्य हैं तो आप एक स्वर्ण कमल बनवा करके भगवान को अर्पित कर सकते हैं। ऐसा माना जाता है एक स्वर्ण कमल की जो महत्ता है वो 1008 कमलों के बराबर हो जाती है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण चीजें हैं जो पशुपति व्रत में हमें भगवान को जरूर अर्पित करना चाहिए। उसके बाद भगवान को आप धूप दीप करेंगे, जैसे मैंने बताया हर मुख के लिए धूप दीप भी आपको करना है, तो आपको 5 दीपक जरूर लगाना है पशुपति व्रत में। दोस्तों, आप 5 दीपक तो जरूर लगाएंगे भगवान के 5 मुखों के नाम से, एक एक मुख के नाम से आप और अगर ज्यादा लगा सकते हैं, दीपमालाएं बनाएं, बहुत ही उत्तम फलदायी होता है इस तरीके से पशुपति व्रत में भगवान की पूजा आराधना करना। तो दोस्तों, पशुपति व्रत में सुबह की पूजा हमने जिस विधि विधान से की है उसी तरह से संध्या काल में एक बार फिर से, जैसा हम सभी जानते हैं, भगवान भोलेनाथ की पूजा प्रदोष काल में सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है, उत्तम मानी जाती है। तो हमें संध्या काल में एक बार फिर से, अगर आप मंदिर जाकर आपने पूजन किया है सुबह का तो आप मंदिर जाकर करेंगे, या फिर आप अगर घर में लिंग की स्थापना करके पूजा कर रहे हैं तो आप घर में भी उसी तरीके से पूजन करेंगे। संध्या काल में दोस्तों भगवान को भोग में जो भी चीजें आप अर्पित करेंगे, जो भी मीठा आप अर्पित करेंगे, उस भोग का एक हिस्सा आप भी ग्रहण करेंगे और दो हिस्सा जो है आप अगर मंदिर जा रहे हैं तो मंदिर में ही छोड़ दें, या फिर आपने घर पर किया है तो उसमें से एक हिस्सा आप गौ माता को दे दें, ब्राह्मण को दे दें, और एक हिस्सा आप प्रसाद के तौर पर बांट भी सकते हैं, या आप दोनों हिस्से ब्राह्मण या गौ माता को भी दे सकते हैं। तो दोस्तों, इस तरीके से संध्या काल में एक बार फिर से विधि विधान भोग अर्पित करने के बाद में आपको भगवान को फिर से दीपमाला और नहीं तो 5 दीपक पांचों मुखों के लिए पशुपतिनाथ के जरूर प्रज्वलित करनी चाहिए और ये दीपक भी घी के होने चाहिए। तो दोस्तों, इस तरीके से संध्या काल की पूजा होती है। अब व्रत में जो लोग उपवास में रहते हैं वो उपवास में रहेंगे, जो लोग फलाहार करते हैं वो फल ग्रहण कर सकते हैं, और जो लोग अनाज का भी भोजन ग्रहण कर रहे हैं वो भगवान भोलेनाथ पर अर्पित किए गए उस प्रसाद के साथ साथ एक समय का रात्रि में मीठा भोजन ग्रहण कर सकते हैं। देखिए, पशुपति व्रत में किसी कथा का वर्णन नहीं है, तो इस व्रत में आपको इसी तरीके से पूजा विधि रखनी है और भगवान त्रिगुण शिव जी की आरती आपको करनी चाहिए। दोस्तों, पशुपति व्रत में जैसे मैंने पहले भी बताया कि आप शिवलिंग घर पर भी स्थापित कर पूजा कर सकते हैं और आप शिव मंदिर में भी जाकर पूजा आराधना भगवान पशुपति का ध्यान करके करेंगे। दोस्तों, घर पर अगर आप शिवलिंग बना रहे हैं तो जो महत्ता बताई गई है वो बताई गई है स्फटिक के शिवलिंग की। तो स्फटिक के शिवलिंग की स्थापना आप कर सकते हैं। अगर उपलब्धता नहीं है, हालांकि नवरत्नों का भी जिक्र है कि हर मास में अगर पशुपति व्रत धारण करते हैं तो हर मास के लिए एक अलग-अलग रत्न का जिक्र किया गया है। वो कभी विस्तार से मैं एक अलग वीडियो में आपके साथ शेयर जरूर करूंगी। अभी आप स्वर्ण का बना सकते हैं, शिवलिंग बनवा करके उनकी स्थापना कर सकते हैं। उसके बाद बताया गया है अगर शक्ति सामर्थ्यता नहीं है तो हम चांदी का बनवा सकते हैं, तांबे का बनवा सकते हैं, पत्थर के शिवलिंग ला सकते हैं और हम मिट्टी के शिवलिंग की स्थापना कर उनकी भी विधि विधान से पूजा कर सकते हैं। अगर आपने व्रत एक दिन का धारण किया है तो एक दिन उनकी पूजा करें और उसके बाद विसर्जन करें। अगर तीन दिनों का किया है तो तीन दिन पूजा करें, उनका विसर्जन करें। इसी तरीके से अगर छह दिनों का किया है, बारह दिनों का किया है या पूरे मास का किया है तो आप व्रत को संपन्न करने के बाद विधि विधान से विसर्जन शिवलिंग का करेंगे। अगर आपने सोने का, स्फटिक का, रत्नों में से किसी रत्न का शिवलिंग बनाया है तो आप उसे ब्राह्मण को दान दे सकते हैं या फिर आप किसी शिव मंदिर में उसकी स्थापना करा सकते हैं, ऐसा वर्णन है। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की है कि शास्त्र प्रमाण के मुताबिक पाशुपत व्रत, उसकी विधि, उसके महात्म्य की जानकारी आप तक पहुंचा सकूं। उम्मीद करती हूं वीडियो में दी गई ये जानकारियां आपके लिए उपयोगी साबित हो। अगर आप भी पशुपति व्रत शुरू करना चाहते हैं तो अब ये सटीक संपूर्ण जानकारी विस्तृत तौर पर मैंने आपके साथ शेयर की है। दोस्तों, पशुपति व्रत से जुड़े हुए कई सारे जो नियम हैं उनके ऊपर मैं आपके साथ अलग वीडियो शेयर करूंगी। पशुपति व्रत में हमें क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, किस तरह से और किस समय हमें भोजन ग्रहण करना चाहिए, इस पर भी मैं आपके साथ वीडियो जानकारियां शेयर करूंगी। दोस्तों, पशुपति व्रत की उद्यापन विधि हमें कैसी रखनी चाहिए, जिस दिन हम आखिरी दिन व्रत को संपन्न करें उस दिन क्या तैयारियां करनी चाहिए, हवन का क्या महत्व है पशुपति व्रत में, वो जानकारियां आपके साथ मैं शेयर करूंगी।
जैसे कि मैंने आपको बताया कि हर मास के लिए रत्नों का जिक्र किया गया है, तो हर मास में अगर आप चाहते हैं, अगर आप सक्षम हैं, सामर्थ्य हैं, तो उन रत्नों का शिवलिंग की स्थापना करके भी आप पशुपति व्रत को करें। देखिए, बहुत ही चमत्कारी व्रत बताया गया है पशुपति व्रत को दोस्तों, और इसके महत्व को बहुत ही चमत्कारी बताया गया। अगर हम धारण करते जिस भी कामना से करेंगे, भगवान भोलेनाथ, भगवान पशुपतिनाथ की कृपा से आपकी वो मनोकामना जरूर पूर्ण होती है। बहुत ही शीघ्र फलदायी इस व्रत को माना गया है दोस्तों। वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। जय माता रानी, ओम नमः शिवाय।